Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ कुछ best 43 inch 4K smart TVs की लिस्ट, जो कि आपको premium brands की तरफ से देखने मिलते हैं लाइक Samsung, Sony और LG। इसी के साथ जो भी टीवीज मैं आपको रिकमेंड करूंगा उन सभी टीवीज में आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी तो देखने मिलने वाली है, साथ ही साथ उन टीवीज में आपको अच्छी ब्रांड वैल्यू भी देखने मिलती है। तो डेफिनेटली टीवी बाय करने के बाद आप बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे, इतना यहाँ पर मैं पहले ही कह सकता हूं। इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगती है, वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल निकल कर आती है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, because like से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। एंड इस चैनल पर मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं, तो मेक श्योर आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसी के साथ अगर आप वीडियो पूरा एंड तक देखते हैं और आपको अपने क्वेश्चन का आंसर नहीं मिलता है और आप स्टिल कंफ्यूज हैं, तो आप मुझे Instagram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो और Instagram पर मैं आपको क्विक रिस्पॉन्स देता हूँ, चार पाँच घंटे के अंदर मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो अगर आप का डाउट है, आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हो, Instagram की आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आइए कांटेक्ट कीजिए और मैं आप सभी के लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। देखिए, अब इससे पहले कि यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली स्मार्ट टीवीज रिकमेंड करना शुरू करूं, यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पर सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको प्रीमियम ब्रांड के टीवीज क्यों बाय करने चाहिए, क्या बेनिफिट है इन ब्रांड के टीवीज को बाय करने का। Because अगर आप मार्केट में देखेंगे तो आपको इनसे सस्ते टीवीज मिल जाएंगे और वहाँ पर आपको फीचर्स भी थोड़े एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर प्रीमियम ब्रांड टीवीज को बाय करने का रीज़न ये है कि ये जो ब्रांड्स है ये पिछले कई सालों से टेलीविजन इंडस्ट्री में काम करते आ रहे हैं, टेलीविजन मैन्युफैक्चर करते आ रहे हैं और इस समय भी ये तीनों ही brands world wide leading brands है टेलीविजन इंडस्ट्री में। इनकी टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा एडवांस है और कोई भी अदर ब्रांड्स यहाँ पर टेक्नोलॉजी के मामले में इन तीनों ब्रांड को बीट नहीं कर सकता है। हाँ, सेल्स के मामले में कुछ चाइनीज़ ब्रांड्स जो है इन ब्रांड्स को पीछे छोड़ रहे हैं, लेकिन जब बात आती है क्वालिटी की, आफ्टर सेल सर्विस की, तो उस केस में तीनों ही ब्रांड्स एक बहुत ही अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि बजट ब्रांड के जो टीवीज़ होते हैं, जितने भी बजट ब्रांड्स हैं उनके पास प्रॉपर सर्विस नेटवर्क नहीं होता है, वो थर्ड पार्टी कंपनीज को यूज़ करते हैं सर्विस देने के लिए। लेकिन Samsung, Sony और LG के पास खुद की सर्विस टीम है, इसलिए अगर आप रूरल एरिया में भी रहते हैं तो, तो भी वहां पर आपको अच्छी सर्विस मिल जाती है। तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं प्रीमियम ब्रांड के टीवीज बाय करने का। और आपने खुद भी देखा होगा जब बात आती है Samsung, Sony या फिर LG की, तो आपको अश्योरेंस मिलता है, एक ब्रांड वैल्यू होती है कि हाँ मैं प्रोडक्ट ले रहा हूँ या फिर ले रही हूँ तो मुझे क्वालिटी अच्छी मिलेगी और आफ्टर सेल सर्विस भी अच्छी मिलने वाली है। तो यही रीज़न है और यही कुछ प्लस पॉइंट्स हैं प्रीमियम ब्रांड के टीवीज को बाय करने का। हालांकि यहाँ पर प्राइसिंग थोड़ी सी ज़्यादा होती है, फीचर्स जो हैं बजट ब्रांड के मुकाबले थोड़े से कम होते हैं, लेकिन इन टोटल अगर देखा जाए तो बाय करना वर्थ है। और इसके अलावा और एक क्वेश्चन आप सभी का आएगा कि क्या बजट ब्रांड की टीवीज बाय करनी चाहिए या फिर हमें प्रीमियम ब्रांड की टीवीज बाय करनी चाहिए, तो इसका आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में देने वाला हूं डिटेल में। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं हमारे टॉप फाइव best 43 inch 4K TVs की, जो कि आप 2021 में कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पर फिफ्थ नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है LG UP series. जी हाँ दोस्तों, LG UP series 2021 की नई स्मार्ट टीवी सीरीज़ है और यूपी सीरीज़ में आपको दो टाइप के टीवीज मिल जाएंगे, दो कैटेगरी के टीवीज मिलते हैं, LG UP seven five और LG UP seven seven. अब यहाँ पर LG UP seven five में आपको दो वेरिएंट्स मिलते हैं, एक में आपको नॉर्मल रिमोट मिलता है और दूसरे वाले में आपको मैजिक स्मार्ट रिमोट मिलता है, जिसमें आपको ब्लूटूथ एंड वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट दिया गया है। बाकी LG UP seven seven जो सीरीज़ है वो एग्जैक्टली सेम है, बस सेवन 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 फाइव और सेवन सेवन में डिफरेंस यही है कि जो सेवन सेवन है उसमें आपको बेजल्स थोड़े से थिन देखने मिलते हैं। तो इन टोटल देखा जाए तो जितने भी यूपी सीरीज़ के टीवीज़ हैं वो सब सेम ही है। किसी में आपको बेजल्स थोड़ा थिन मिलता है, किसी में आपको रिमोट जो है वो स्मार्ट मिलता है, किसी में आपको नॉर्मल रिमोट मिलता है। अब जितने भी वेरिएंट्स हैं और जिनमें क्या-क्या मिलता है वो मैं आपको डिस्प्ले पर शो कर रहा हूँ प्राइसिंग के साथ। बात करते हैं यहाँ पर हम ओवरऑल LG के यूपी सीरीज के स्मार्ट टीवीज के। तो यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल देखने मिल जाता है। अब आईपीएस पैनल दिया गया है LG का, तो आपको व्यू एंगल्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं। टीवीज में आपको लगभग 300 से लेकर 330 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस देखने मिल जाती है और 1100:1 का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो देखने मिल जाता है। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी यहाँ पर आपको दिया गया है। अब आईपीएस पैनल के हिसाब से यहाँ पर आपको ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट रेशियो अच्छा देखने मिल जाता है। बहुत अच्छा नहीं कहूँगा, लेकिन आपको एक अच्छा ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट रेशियो इस टीवी में देखने मिल जाता है। और पर्सनली मैंने इस टीवी को खुद यूज़ करा है और पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी देखने मिलती है। स्पेशली मैं LG UP series उन लोगों को रिकमेंड करूँगा जो कि हॉल में टीवी को यूज़ करने वाले हैं और जिनकी फैमिली बड़ी है, जो कि अलग-अलग एंगल से टीवी को एंजॉय करते हैं, उनके लिए LG UP एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, because यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल मिलता है और व्यू एंगल्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं। कलर रिप्रोडक्शन टीवी का काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा टीवी में आपको 20 वॉट के स्पीकर्स मिल जाते हैं। ऑडियो क्वालिटी कहूँगा मैं डिसेंट है और अगर आपको थोड़ा बेहतर एक्सपीरियंस चाहिए तो यहाँ पर टीवी में आपको एक साउंड बार लगाना पड़ेगा। बाकी टीवी जो है वेब ओएस के साथ आती है, सारे लेटेस्ट फीचर्स मिल जाते हैं। और इसी के साथ अगर आपको गेम वगैरह खेलना है, एक बजट गेमिंग स्मार्ट टीवी लेनी है, तो यूपी सीरीज जो है वो बहुत बढ़िया टीवी है। यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल मिलता है पहली बात तो। इसके अलावा यहाँ पर आपको ऑटो लो लेटेंसी मोड भी मिल जाता है, ई आर्क पोर्ट का भी सपोर्ट दिया गया है और इस टीवी में आपको गेम मोड भी मिल जाता है। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस यहाँ पर आपका जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। हालांकि यहाँ पर आपको सिर्फ 60 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट मिलता है, तो आप फुल पी एस फाइव वाली गेमिंग तो नहीं कर सकते, लेकिन बजट प्राइस में ये one of the best TV है गेमिंग के लिए भी। अब गेमिंग के लिए बोल रहा हूँ तो सिर्फ गेमिंग के लिए नहीं है, आप यहाँ पर नॉर्मल कंटेंट भी काफ़ी अच्छी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। ऑडियो आउटपुट इस टीवी की डिसेंट है, पिक्चर क्वालिटी इस टीवी की काफ़ी अच्छी निकल कर आती है। बाकी सारे स्मार्ट फीचर्स मिल जाते हैं एंड वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट आपको इस टीवी में दिया गया है। तो ओवरऑल टीवी जो है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है और अगर जैसे कि मैंने बताया आपकी रिक्वायरमेंट में टीवी फिट होती है तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। इस टीवी की जो लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब कौन सा वेरिएंट बाय करना है, यूपी सेवन फाइव बाय करना है, यूपी सेवन सेवन बाय करना है, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप स्टिल कंफ्यूज हो, आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो आप Instagram पर आ जाइए, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से और then decide करेंगे, मिलकर डिसाइड, डिसाइड करेंगे कौन सा आपको बाय करना चाहिए। इसके बाद फोर्थ नंबर पर जो टीवी सीरीज मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है Samsung crystal 4K और 4K pro। जी हाँ, Samsung crystal 4K and 4K pro, ये जो स्मार्ट टीवी सीरीज है ये 2021 की नई 4K smart TV series है और ये Samsung की तरफ से सबसे सस्ती अच्छी 4K smart TV series इस समय मार्केट में निकल कर आती है। अब यहाँ पर सवाल आएगा कि 4K pro और नॉर्मल 4K में क्या डिफरेंस है, तो डिफरेंस है सिर्फ रिमोट का। जी हाँ, जो 4K pro है उसके रिमोट में आपको वॉइस असिस्टेंट का बटन मिल जाता है और जो नॉर्मल 4K है उसमें आपको जो है रिमोट के अंदर वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट नहीं देखने मिलने, मिलने वाला है। बाकी सारी चीज़ें आपको एग्जैक्टली सेम देखने मिलती है और इसी के चलते आपको प्राइसिंग में भी थोड़ा डिफरेंस देखने मिलने वाला है। वेल, यहाँ पर Samsung के इस साल के नए टीवीज़ की बात करी जाए तो ये टीवीज़ भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन निकल कर आते हैं। इन टीवीज़ में आपको वीए पैनल मिल जाता है विद ईलेड बैकलाइटिंग। यहाँ पर भी आपको लगभग ब्राइटनेस जो है वो थ्री फिफ्टी निट्स तक की ब्राइटनेस यहाँ पर देखने मिल जाती है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो यहाँ पर वो काफ़ी अच्छा देखने मिलता है, जिस वजह से जो ब्लैक कलर से वो काफ़ी ज़्यादा डीप देखने मिलते हैं। एच डी आर परफॉर्मेंस भी यहाँ पर आपको इन टीवीज़ में अच्छी मिलती है। ऑडियो की अगर बात करी जाए तो ऑडियो यहाँ पर डिसेंट है, 20 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं और जैसे कि मैंने कहा यहाँ पर भी अगर आपको थोड़ा बेहतर ऑडियो एक्सपीरियंस चाहिए तो आपको एक साउंड बार या फिर होम थिएटर की ज़रूरत पड़ने वाली है। लेकिन अगर आप नॉर्मल रूम में रूम में यूज़ करना चाहते हो और आपको ज़्यादा लाउड साउंड नहीं चाहिए, देन स्पीकर्स की क्वालिटी जो है वो आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। बाकी टाइजन ओएस आपको मिल जाता है। जितने भी पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म ऐप्स है सबका सपोर्ट आपको Samsung के टीवी में दिया गया है। इसके इसके अलावा ब्लूटूथ, वाईफाई सबका सपोर्ट मिल जाता है। H D M I E ARC port भी आपको मिल जाता है। तो अगर आपके पास Dolby Atmos supported home theatre या फिर साउंड बार है तो आप उसे भी यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। ओवरऑल मैं Samsung की टीवी की बात करूँ तो मुझे ये टीवी काफ़ी अच्छी लगी है और स्पेसिफिकली अगर मेरा बजट जो है, मुझे अगर कोई बोले कि अगर आपको 40 टू 45,000 के प्राइस पॉइंट में कोई टीवी बाय करनी है तो मैं पर्सनली यहाँ पर जो है Samsung crystal 4K Pro ही कंसिडर करूंगा। और इसी के साथ यहाँ पर आपको वीए पैनल मिलता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको ज़्यादा एक्सट्रीम एंगल्स पर टीवी नहीं देखनी है, आप ज़्यादा कोने में जाकर टीवी नहीं देखते हो, आप मोस्टली टीवी को फ्रंट से ही एंजॉय करने वाले हो, देन उस केस में LG से अच्छा ऑप्शन यहाँ पर Samsung निकल कर आता है, because इसकी प्राइसिंग भी थोड़ी कम है और यहाँ पर आपको जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है, जो डार्क कलर्स है वो थोड़े बेहतर देखने मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आप फोर्थ नंबर पर Samsung कंसिडर कर सकते हो। अब यहाँ पर आप सभी का सवाल आएगा कि भैया आपने तो टीवी वगैरह यूज़ नहीं किया तो कैसे ही बता रहे हो कि ये अच्छी है या फिर ये अच्छी नहीं है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ किसी भी टीवी को लेकर, मैं पहले ऑफलाइन स्टोर्स में जाता हूँ, जुगाड़ करता हूँ, टीवी कहीं से मिल जाए, उसे देखता हूँ, उसे टेस्ट करता हूँ और उसके बाद ही यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो जितने टीवीज़ का जिक्र मैं इस वीडियो में कर रहा हूँ, इन सभी टीवीज़ को मैंने जो है टेस्ट किया है, यूज़ किया है, उसके बाद ही यहाँ पर मैं आपको जो है अपना ओपिनियन दे रहा हूँ और उसके हिसाब से मैंने इन टीवीज़ को रैंक किया है। तो चलिए अब यहाँ पर हम बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के थर्ड नंबर की तरफ और थर्ड नंबर पर जो टीवीज़ मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है Sony X74 और X75, जो कि Sony के 2021 के नए एंड्रॉइड टीवीज़ हैं। अब यहाँ पर Sony के टीवीज़ की जो प्राइसिंग है वो LG और Samsung के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा होती है। लाइक Samsung और LG जो है वो आपको चालीस हज़ार रुपये के आसपास देखने मिल जाएंगे, लेकिन वही Sony के जो टीवीज़ हैं ये आपको फिफ्टी, फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक देखने मिलेंगे।
43 इंच स्क्रीन साइज में। यहाँ पर सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि Sony X74 और X75 में क्या डिफरेंस है। सबसे पहला डिफरेंस जो आप देखेंगे वो है प्राइसिंग का। प्राइसिंग में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन फीचर वाइज दोनों टीवीज एग्जैक्टली सेम निकल कर आते हैं। बस डिफरेंस यही है कि जो X75 वाला मॉडल है वो थोड़ा सा स्मूथ परफॉर्मेंस देने वाला है। अगर आप स्पोर्ट्स कॉन्टेंट देखते हैं या फिर आप एक्शन मूवीज वगैरह देखते हैं तो वहाँ पर आपको जो मोशन फ्लो है वहाँ पर आपको थोड़ा सा एडवांस देखने मिलता है, जिसमें और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा फ्रेम्स ऐड किए जाते हैं। इस वजह से वहाँ पर आपको जो स्मूथनेस है वो थोड़ी बेहतर देखने मिलती है। लेकिन जिस हिसाब से इनका प्राइस डिफरेंस है, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप X75 ना बाय करें, because price काफ़ी ज़्यादा है और आपको X74 bye करना चाहिए। और दोनों में आपको उतना मेजर डिफरेंस भी नहीं देखने मिलने वाला है अनलेस एंड अनटिल आप दोनों ही टीवीज़ को आमने सामने कंपेयर करके देखो। तो यहाँ पर आपको X74 consider करना है, ऐसा मेरा सजेशन है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी टीवीज़ की बात करी जाए तो ये Sony की तरफ से इनके लेटेस्ट एंड्रॉइड टीवीज़ हैं एंड यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल देखने मिल जाता है। कॉन्ट्रास्ट रेशो यहाँ पर लगभग one thousand is to one और eleven hundred is to one का देखने मिल जाएगा। ब्राइटनेस भी यहाँ पर लगभग आपको 300 से लेकर 350 निट्स की देखने मिल जाएगी। एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है। Sony के टीवी से पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगती है। पर्सनली मैंने यहाँ पर यूज़ करके देखा है, आपके जो एस डी चैनल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी तरीके से अपस्केल होकर देखने मिल जाते हैं। तो जो इमेज प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर Samsung और LG के मुकाबले थोड़ी सी बेहतर देखने मिलती है Sony के टीवीज़ में। एंड ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी देखने मिलेगी। स्मूथनेस यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है, स्पेशली अगर आप क्रिकेट वगैरह देखना चाहते हैं तो Sony के टीवीज़ में आपको काफ़ी अच्छी जो है परफॉर्मेंस मिलने वाली है। ऑडियो आउटपुट में यहाँ कहूँगा कि यहाँ पर भी वही डिसेंट ऑडियो आउटपुट मिलती है। अगर आप थोड़ा बेहतर एक्सपीरियंस चाहते हैं तो उस केस में आपको एक साउंड बार बाय करना पड़ेगा। बाकी टीवी एंड्रॉइड है, सारे एंड्रॉइड वाले फीचर्स मिल जाते हैं, डुअल बैंड वाईफाई ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी वगैरह टीवी की काफ़ी अच्छी है एंड पर्सनली मुझे टीवी काफ़ी अच्छी लगी है। और अगर आपका बजट जो है पचास साठ हज़ार रुपये के आसपास है और आप एक 43 इंच टीवी लेना चाहते हो स्पेशली Sony ब्रांड की तरफ से, then definitely आप Sony X74 को कंसिडर कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं मेरे लिस्ट के सेकंड नंबर वाले टीवी की तरफ। और सेकंड नंबर पर जो टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा वो है Samsung दी सेरिफ। जी हाँ दोस्तों, Samsung दी सेरिफ शायद से आपने इस टीवी के बारे में सुन रखा होगा। ये जो टीवी है Samsung की, ये एक अलग ही कैटेगरी की टीवी है। ये बेसिकली लाइफस्टाइल कैटेगरी की टीवी में आती है और यहाँ पर इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। अगर आप इस टीवी को बाय करते हैं तो आपका दो काम होगा। सबसे पहले इस टीवी को आप होम डेकोर की तरह यूज़ कर सकते हैं और दूसरा जो है नॉर्मल टीवी के लिए, मतलब नॉर्मल एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। आई शेप डिज़ाइन मिल जाता है जो कि आपका घर, घर के लुक को काफ़ी बेहतरीन बनाने वाला है। और इसी के साथ टीवी की बात करी जाए तो ये क्यूलेड टीवी है, वीए पैनल दिया गया है। टीवी में आपको ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी मिलती है, कलर्स काफ़ी अच्छे देखने मिल जाते हैं। इस टीवी में लगभग आपको 450 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है और लगभग यहाँ पर आपको five thousand is to one का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशो देखने मिल जाता है। इमेज प्रोसेसिंग काफ़ी अच्छी है एंड ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी आपको यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन देखने मिलने वाली है। एंड Samsung की तरफ से टीवी है तो नो डाउट आपको क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी। 40 वॉट के स्पीकर्स यहाँ पर आपको देखने मिल जाते हैं। एनएफसी का भी सपोर्ट दिया गया है, टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है, वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है।
बाकी टीवी में आपको H D M I two point one port भी दिए गए हैं, ए एल एल एम का सपोर्ट मिलता है, ई आर का सपोर्ट मिलता है, एन एफ सी का सपोर्ट मिलता है, आप डायरेक्टली कंटेंट वगैरह जो है शेयर कर सकते हैं। तो ओवरऑल जो टीवी का लुक है, जो फीचर है, जो पिक्चर क्वालिटी है, जो ऑडियो क्वालिटी है, वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलती है आपको Samsung दी सेरिफ में। एंड यहाँ पर अगर हम पी क्यू आई की बात करें तो Samsung के इस टीवी में हमें 2800 का पी क्यू आई देखने मिल जाता है। अब ये पी क्यू आई क्या है, तो पी क्यू आई का फुल फॉर्म है पिक्चर क्वालिटी इंडेक्स, जो कि Samsung यूज़ करता है अपनी सभी टीवीज़ की पिक्चर क्वालिटी को मेजर करने के लिए। तो यहाँ पर हमें 2800 पी क्यू आई देखने मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर इन ऑल समरी की बात करूँ तो ये टीवी काफ़ी अच्छी है, आ, एक पीस ऑफ आर्ट वर्क है और साथ ही साथ एक टीवी है जो कि अच्छी पिक्चर क्वालिटी और वो सभी लेटेस्ट फीचर्स के साथ आती है। एंड डेफिनेटली आप इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। इस समय इस टीवी की प्राइसिंग जो है वो लगभग सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ चल रही है और इस समय ये काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है अगर आप एक अच्छी टीवी लेना चाहते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम फाइनली बात करते हैं उस स्मार्ट टीवी की जिसने टॉप फाइव लिस्ट में अपनी जगह नंबर वन पर बनाई है। और ये स्मार्ट टीवी मेरी फेवरेट स्मार्ट टीवी है। अगर मुझे फिलहाल कोई टीवी लेनी हो वन लाख के बजट में तो मैं definitely Samsung the Frame 2021 edition he consider करूंगा। हालांकि फिलहाल मैं नहीं बाय करने वाला हूं because already बहुत से टीवीज़ हैं और इतने सारे टीवीज़ हैं कि देखने का टाइम ही नहीं मिलता है। लेकिन अगर मुझे लेना होता तो मैं दी फ्रेम कंसिडर करता। अब क्यों कंसिडर करता और क्यों ये नंबर वन पर टीवी है, ये हम थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। तो Samsung की जो the frame smart TV series है ये Samsung की लाइफस्टाइल कैटेगरी की स्मार्ट टीवी है और जो कि नॉर्मल कन्वेंशनल टीवी से थोड़ी सी अलग होती है। जैसे हमने दी सेरिफ देखा, काफ़ी अलग ही डिज़ाइन देखने मिल रहा था, तो सेम यहाँ पर दी फ्रेम भी एक अलग ही कॉन्सेप्ट है। अब जैसा इसका नाम है दी फ्रेम, तो जब आप इस टीवी को वॉल माउंट करेंगे तो सबसे पहली बात टीवी और वॉल के बीच में कोई भी गैप नहीं देखने मिलता है और टीवी पूरी तरीके से एक फोटो फ्रेम जैसे लगती है, एक आर्टवर्क जैसे लगती है। तो ये बता पाना बहुत मुश्किल होता है कि आपने एक्चुअल में कोई टीवी लगा रखा है या फिर आपने कोई आर्टवर्क लगा रखा है। टीवी के अंदर आपको एक डेडिकेटेड आर्ट मोड मिल जाता है जहां पर आपको बहुत सारे आर्ट वर्क्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक लगते हैं और बता पाना बहुत मुश्किल है। जब आप टीवी देखेंगे, यूज़ करेंगे तो आप खुद ही समझ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको डेडिकेटेड आर्ट मोड मिलता है और जब आपको आर्ट मोड की जरूरत नहीं है आप नॉर्मल इसे टीवी की तरह यूज कर सकते हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आखिरकार टीवी में आपको मिलता क्या कुछ है। तो ये जो टीवी है Samsung की, ये भी एक क्यूलेड टीवी है। यहाँ पर भी आपको वीए पैनल मिल जाता है। ब्राइटनेस यहाँ पर लगभग आपको 500 निट्स की मिल जाएगी। कॉन्ट्रास्ट रेशियो यहाँ पर लगभग आपको 5400 is to one का मिल जाएगा। ब्लैक कलर्स काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं, डीप ब्लैक्स देखने मिलते हैं, ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी काफ़ी अच्छा है, एच डी आर परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, कलर्स वगैरह यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन देखने मिलते हैं। तो ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी तो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करने वाली है। इसी के साथ इस टीवी का जो पी क्यू आई है, पिक्चर क्वालिटी इंडेक्स, वो 3000 का है। तो यहाँ पर सेरिफ के मुकाबले थोड़ी सी बेहतर पिक्चर क्वालिटी आपको दी फ्रेम में मिलने वाली है और इस वजह से यहाँ पर मैंने इसको नंबर वन पर रखा है। बाकी अगर आपको डिज़ाइन जो है सेरिफ का पसंद आता है तो आप सेरिफ भी कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा इस टीवी में इस पर्टिकुलर 43 इंच वाले वेरिएंट में आपको 20 वाट के स्पीकर्स मिल जाते हैं। बाकी टाइजन ओएस मिलता है, सारे लेटेस्ट फीचर्स आपको मिल जाते हैं, H D M I two point one port मिलता है, ई आर का सपोर्ट मिलता है, ए एल एल एम का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी अगर आप दी फ्रेम का 55 इंच वाला वेरिएंट बाय करते हो या फिर 65 इंच वाला वेरिएंट बाय करते हो तो वहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिल जाएगा और पी एस फाइव वाले सारे फीचर्स मिल जाएंगे, फिर वो चाहे वी आर आर का सपोर्ट हो, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पर फोर के गेमिंग हो, सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। और वहाँ पर आपको आउटपुट जो है, ऑडियो आउटपुट है, वो फोर्टी what की मिलती है। तो मेरे हिसाब से Samsung की जो 43 इंच दी फ्रेम है, सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ में एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। और डेफिनेटली अगर आपको बजट का कोई इशू नहीं है और आप एक बहुत ही बेहतरीन टीवी लेना चाहते हो जिसमें आपको सब कुछ बहुत बढ़िया मिले, तो डेफिनेटली दी फ्रेम आपकी फर्स्ट चॉइस होनी चाहिए। और मैंने, मैंने काफ़ी तारीफ़ कर दी और ये टीवी में ऐसा ऐसा कुछ कमी देखने मिलेगी नहीं, तो इसका तारीफ़ करना बनता है। तो इन सभी टीवीज़ के जो Buying Links है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तो ये थे सभी बेस्ट टीवीज़ प्रीमियम ब्रांड की तरफ से। अब इससे ऊपर ही बहुत सारी टीवीज़ हैं, लेकिन जो भी बेसिक बेसिक टीवीज़ थे वो सब मैंने आपको बता दिए हैं। बाकी जो सेरिफ और दी फ्रेम है वो काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। बाकी लोअर एंड अगर आपका बजट कम है then आप उनको भी कंसिडर कर सकते हैं। तो ये थे top five best 43 inch 4K smart TVs जो कि आप इस समय 2021 में कंसिडर कर सकते हो। मैंने रैंक वाइज आप सारी लिस्ट बता दी है, जो भी आपके बजट और आपके रिक्वायरमेंट में फिट हो आप उस टीवी को बाय कर सकते हैं। यहाँ पर हम बात करते हैं हमारे उस पेंडिंग सवाल की जिसके बारे में मैंने कहा था कि मैं वीडियो के एंड में डिस्कस करूंगा, और वो सवाल है कि क्या हमें प्रीमियम ब्रांड्स के टीवीज कंसिडर करने चाहिए या फिर बजट ब्रांड के टीवीज कंसिडर करने चाहिए। देखिए यहाँ पर मेरा ऐसा बिल्कुल भी कहना नहीं है कि बजट ब्रांड्स जो है वो अच्छे नहीं हैं, उनके टीवीज अच्छे ऑप्शन निकल कर नहीं आते हैं, उनके टीवीज लॉन्ग टर्म तक नहीं चलेंगे, वहाँ पर आपको सर्विस अच्छी नहीं मिलेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और मैं ऐसा कहता भी नहीं हूँ। लेकिन डेफिनेटली मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आपको बजट का कोई इशू नहीं है तो डेफिनेटली आपको जो है प्रीमियम ब्रांड के टीवीज कंसिडर करने चाहिए। यहाँ पर आपको फीचर्स थोड़े से कम मिलेंगे, लेकिन जो क्वालिटी, जो आफ्टर सेल सर्विस मिलेगी वो आपको बजट ब्रांड्स के मुकाबले काफ़ी बेहतरीन मिलने वाली है। वही अगर मैं बात करूँ बजट ब्रांड्स की तो वहाँ पर आपको काफ़ी कम प्राइस में काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिल जाती है, काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिलती है एज कंपेयर टू Samsung और LG। तो वहाँ पर वो प्लस पॉइंट होता है, पैसे भी आपके कम जाते हैं और आपको क्वालिटी भी अच्छी मिलती है, पिक्चर एंड ऑडियो क्वालिटी अच्छी मिलती है, फीचर्स भी आपको एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। एंड वहाँ पर भी कुछ अच्छे ब्रांड्स हैं जो कि आपको अच्छी आफ्टर सेल सर्विस देते हैं, लाइक व्यू हो गया, इसके अलावा हाईसेंस में भी आपको मेजोरिटी ऑफ केसेस में सर्विस अच्छी मिल जाती है। एंड, uh, Onida हो गया, वो भी काफ़ी अच्छी सर्विस देता है। तो ऐसे कुछ ब्रांड्स हैं जो कि आपको अच्छी सर्विस देते हैं, तो डेफिनेटली बजट ब्रांड की टीवीज भी एक अच्छा ऑप्शन निकल कर आते हैं। तो यहाँ पर जो पूरा कंक्लूजन है वो यही निकल कर आता है कि ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप की क्या रिक्वायरमेंट है और आपकी क्या प्रेफरेंस है। अगर आप थोड़ा पैसे ज़्यादा स्पेंड करना चाहते हो then definitely आपको जो है प्रीमियम ब्रांड के टीवीज कंसिडर करने चाहिए, और अगर आपका बजट कम है then definitely आप कुछ बजट ब्रांड के टीवीज कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही है, आप मुझे Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में, सॉरी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।